पौधों से मानव शरीर का नाता वर्षों पुराना है। पौधों से निकलने वाली पॉजिटिव negative energy हमारे जीवन पर गहरा प्रभाव डालती है। इसी क्रम में वास्तुशास्त्र के अनुसार ऐसे पौधे घर में कभी नहीं लगाने चाहिए, लेकिन ये पौधे आप लगाने की गलती कर चुके हैं या ये पौधे आपके घर में अपने आप उगाए हैं, तो ऐसे में आप इन्हें उखाड़ कर फेंक दें। या ऐसा पौधा जिसे उखाड़ कर नहीं फेंका जा सकता, तो ऐसे में आप क्या उपाय कर सकते हैं कि इसका दुष्प्रभाव आपको न झेलना पड़े। तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। हमारे वातावरण को सही रखने के लिए पेड़ पौधों का होना बहुत ज़रूरी है। पेड़ पौधे वातावरण में उपस्थित हानिकारक तत्वों को ऑब्जर्व करके ऑक्सीजन की मात्रा को संतुलित रखते हैं। कौन सा पौधा हमारे लिए उपयोगी है और कौन सा दोषपूर्ण, इसकी जानकारी आज हम इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। इसी क्रम में पहले नंबर पर सबसे पवित्र माने जाने वाला जो पौधा है वो है तुलसी। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को माँ लक्ष्मी का रूप माना गया है। जिस घर में तुलसी की पूजा होती है उस घर में भगवान विष्णु की सदैव कृपा दृष्टि बनी रहती है। आपके घर में किसी तरह की negative energy मौजूद है तो यह पौधा उसे नष्ट करने की ताकत रखता है। यह जरूर ध्यान रखें कि तुलसी का पौधा घर के दक्षिणी भाग में नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि यह आपको फायदा की जगह नुकसान पहुंचा सकता है। तुलसी को घर के पूर्व या ईशान दिशा में लगाना चाहिए। हर मनुष्य को रविवार को छोड़कर प्रतिदिन स्नान के पश्चात तुलसी पर जल चढ़ाना चाहिए। जो मनुष्य बृहस्पतिवार को प्रातःकाल स्नान करके तुलसी के पौधे को दूध से सींचता है, रविवार को छोड़कर संध्या के समय तुलसी के समीप शुद्ध देसी घी का दीपक जलाता है, उसके यहाँ माँ लक्ष्मी सदैव निवास करती हैं। अब बात आती है दूसरे पवित्र पौधे पारिजात की। पारिजात के घर पर होने से सुख समृद्धि एवं ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। पुराणों के अनुसार पारिजात की उत्पत्ति समुद्र मंथन से हुआ था और इसका स्थान इंद्र के स्वर्ग में है, इसीलिए इंद्र को माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त है। इसीलिए घर के सामने पारिजात होना बड़ा ही शुभ माना जाता है। यह वृक्ष माता लक्ष्मी का प्रिय वृक्ष है। कहा जाता है जिस घर के सामने पारिजात का वृक्ष होता है ऐसे घर में माँ लक्ष्मी प्रवेश करती हैं। ऐसे घर को धन धान्य से भर देती हैं और उस घर में रहने वाले सदस्य सदैव निरोग बने रहते। दोस्तों, आपने नागफनी का पौधा जरूर देखा होगा। आप ऐसे घरों को भी देखा होगा जहां नागफनी का पौधा कभी भी नहीं होता, क्योंकि ये पौधा नकारात्मक ऊर्जा का संचार करता है। शास्त्रों के अनुसार पुराणों में बताया गया है कि जो पौधा हरी भरी पत्तियों की उत्पत्ति न करके कांटों की उत्पत्ति करता हो, उसमें पत्तियां न के बराबर हों, तो ऐसे पौधे घर में कभी भी नहीं लगाने चाहिए। खास तौर पर किसी भी धार्मिक स्थल पर नागफनी का पौधा नहीं लगाया जाता। खास तौर पर जब बात तुलसी के पौधे की आती है तो उसके पास नागफनी का पौधा नहीं लगाना चाहिए। माता तुलसी के साथ साथ माता लक्ष्मी भी ऐसे घर में वास नहीं करती जहां नागफनी का पौधा होता है। इसीलिए आज ही इसे अपने घर से बाहर कर दें। ये पौधा अशांति फैलाने के साथ साथ भूत प्रेत आत्माओं को भी आकर्षित करता है। तो ऐसा कोई भी पौधा जिसमें कांटे होते हैं उन्हें घर के आंगन में नहीं लगाना चाहिए। कांटेदार पौधा घर में नकारात्मकता लाते हैं। तो गुलाब का पौधा कांटेदार पौधे की श्रेणी में नहीं आता। ये पौधा आप अपने घरों में लगा सकते हैं। माता लक्ष्मी को गुलाब अति प्रसन्न करता है। अगर आप अपने घर में गुलाब का पौधा लगाते हैं तो महालक्ष्मी जल्द ही आकर्षित होती हैं। आप अपने घर में गुलाब जरूर लगाएं। रामचरितमानस के सुंदरकांड में माता सीता ने कहा था, हे अशोक वृक्ष सुन, मेरा शोक हर ले और अपना नाम सत्य कर। यह एक पवित्र पेड़ है जिसके पत्तों का उपयोग पूजा पाठ एवं शुचिता के लिए किया जाता है। अतः इस पेड़ को घर में पश्चिम में लगाने से सभी दुखों का नाश होता है। आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें।